Everyone welcome back to my channel. तो आज अब मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ how to write distinguish between, that is question number two B. तो क्वेश्चन नंबर टू बी को आपको किस तरीके से लिखना है और कितना लिखना है फॉर हाउ मेनी मार्क्स, तो ये मैं बताने वाली हूँ आज के वीडियो में। ये वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, तो वीडियो के अंत तक बने रहे ताकि आपको अच्छे से समझ में आए तो आपको board exam में DISTINGUISH को किस तरीके से लिखना है for gain full marks, full marks, I am repeating full marks, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगी कि एग्जाम में किस तरीके से लिखना है।
देखते हैं DISTINGUISH को किस तरीके से लिखना है। आपके सामने एक क्वेश्चन दिख रहा है। ये क्वेश्चन board exam में आ, तीन बार पूछा गया है, मार्च 2009, अक्टूबर 2010 और मार्च 2018 में। तो आपके सामने दो क्वेश्चन, दो एक DISTINGUISH है जहाँ पे आउटपुट मेथड या प्रोडक्ट मेथड को पूछा गया है, इनकम और फैक्टर कॉस्ट को पूछा गया है। तो मैं अगर बताऊं तो मिनिमम जो है आपको दो पॉइंट्स लिखने होते हैं as per board exam guideline. दो पॉइंट ही अगर आप सफ़ी अच्छा लिखते हो, एकदम परफेक्ट लिखते हो, तो you will get out of marks. लेकिन आपने कुछ भी लिखा है और चार पांच पॉइंट्स लिख दिए तो वो मैटर नहीं करता, बट स्टिल अगर आप और लिखना चाहो तो एटलीस्ट आप seven point, seven point, four point, six point, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपकी स्टडी कितनी हुई है। ओके, तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे यहाँ पे, मीनिंग लिखोगे। सबसे पहला पॉइंट है मीनिंग, हमेशा याद रखिए मीनिंग से स्टार्ट करना है। दोनों के बीच के फिर सेकंड पॉइंट होगा डिफरेंसेस, दोनों के बीच का डिफरेंसेस बताना है। जैसे कि मीनिंग क्या है आउटपुट की या प्रोडक्ट मेथड की मीनिंग क्या है कि आपने नेशनल इनकम वो है जहाँ पे पूरे साल भर में, पूरे साल भर में कितना गुड्स प्रोड्यूस किया गया है, कितना कैसे किया गया है, तो वो पूरा हो जाएगा, वो भी final, final goods and services, वो नेशनल इनकम में काउंट होगा। लेकिन इनकम मेथड कहा गया है पूरे साल भर में फैक्टर प्रोडक्शन से कितनी इनकम हुई है वो होगा इनकम मेथड। लेकिन दोनों के डिफरेंसेस की बात करें तो यहाँ पे प्रोडक्ट मेथड में प्रोडक्शन साइड यूज होता है और इनकम इनकम मेथड में डिस्ट्रीब्यूशन साइड, ये एक डिफरेंस बता सकते हो। दू, दूसरा डिफरेंस आप बता सकते हो कि दोनों के आ, अलग अलग फार्मूलाज बता सकते हो, एग्जाम्पल के तौर पर बता रही हूँ। और कुछ जैसे इकोनॉमिक्स की बात करें तो micro economics deal with the particular commodity, particular income, and macro economics deal with the national income और टोटल इनकम, ऐसे आप बता सकते हो, ठीक है। या फिर और एक डिफरेंस है micro economic study with individual tree और macro economic study with the whole jungle, whole forest. I hope understood होगा होगा किस तरीके से DISTINGUISH.